नमस्कार, botany student यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रिप्रोडक्शन इन Vaucheria के बारे में। Vaucheria में हमारे पास थ्री टाइप की रिप्रोडक्शन होती है, Vegetative, Asexual एंड सेक्सुअल। इस वीडियो में हम जो है Vegetative और Asexual reproduction के बारे में बात करेंगे। Vegetative reproduction होगी बाय फ्रेगमेंटेशन। ये हमारे पास जो है वो थलाई है Vaucheria का, इसका कोई फ्रेगमेंट टूटेगा और वो जर्मिनेट हो जाएगा एक न्यू थलाई में, एक न्यू Vaucheria बनाएगा, उसको हम बोलेंगे Vegetative reproduction बाय फ्रेगमेंटेशन। अब Asexual reproduction की बात करते हैं तो Asexual reproduction होती है हमारे पास बाय जूस्पोर, बाय अप्लानोस्पोर एंड बाय एकाइनेट्स। सबसे पहले जूस्पोर की बात करते हैं तो हमारे पास थैलस या थलाई की एक ब्रांच आएगी, ठीक है, उस ब्रांच में हमारे पास स्वेलिंग होगी। जब हमारे पास स्वेलिंग होगी तो सारा का सारा प्रोटोप्लाज्म जो है शिफ्ट कर जाएगा जो टिप वाली साइड है उस तरफ को। शिफ्ट होने के बाद हमारे पास यहाँ पे जो एक सेप्टा की फॉर्मेशन हो जाएगी जो बन जाएगा जूस्पोरेंजियम, ठीक है, जूस्पोरेंजियम बन गया हमारे पास। जूस्पोरेंजियम हमारे पास जो है उसमें जो सेंटर वैक्यूल है वो रिड्यूस हो जाएगा जूस्पोरेंजियम में और वो डार्क ग्रीन कलर का हो जाएगा जूस्पोरेंजियम। इसी टाइम पे हमारा जो न्यूक्लियस है वो सेंटर में से शिफ्ट हो जाएगा, जो वहाँ पे हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, आउटर साइड को जो है वो जाएगा हमारे पास, एक्सचेंज करेगा अपनी पोजीशन को न्यूक्लियस। उस टाइम पे हमारे पास जो प्रोटोप्लाज्म है थोड़े टाइम के बाद वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा और जहाँ पे हमारा न्यूक्लियस है उसके ऑपोजिट साइड को हमारे पास फ्लैजिला की जो है वो डेवलपमेंट होगी और जो फ्लैजिला होंगे वो अनइक्वल होंगे। जितना भी हमारे पास प्रोटोप्लाज्म है इनसाइड द जूस्पोरेंजिया वो कन्वर्ट हो जाएगा सिंगल जूस्पोर में। ये सारा का सारा जो है कंट्रैक्ट होगा और कन्वर्ट हो जाएगा एक सिंगल जूस्पोर में। अब ये जो है यहाँ से एक्सकेप करेगा थ्रू नैरो अपर्चर, थोड़ा सा यहाँ पे ब्रेक डाउन होगा हमारी सेल वॉल का और ये यहाँ से लिबरेट कर जाएगा हमारा जो जूस्पोर है या सिंजूस्पोर बोल सकते हैं। अब जो हमारे पास ये यूजुअली जो जूस्पोर है ये लिबरेट हुआ है वो कब होता है, यूजुअली मॉर्निंग आवर में यहाँ से ये लिबरेट होता है, ठीक है। और जो जूस्पोर है उसकी बात कर ले तो वो लार्ज होगा, ओवल होगा, उसके अलावा वो येलो ग्रीन कलर का होगा। जूस्पोरेंजिया ग्रीन कलर का था और यहाँ पहुँचते पहुँचते वो येलो ग्रीन कलर का हो जाएगा, ठीक है। मल्टी न्यूक्लिएटेड होगा, बहुत सारे न्यूक्लियस है और मल्टी फ्लैजिलेटेड है हमारे पास। मॉर्फोलॉजिकली जो हमारा जूस्पोर है इसको हम बोलते हैं कंपाउंड जूस्पोर या सिंजूस्पोर, क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस हैं और बहुत सारे फ्लैजिला हैं जो कि अनइक्वल हैं, ठीक है। अब ये लिबरेट हो गया हमारे पास मॉर्निंग आवर में। मॉर्निंग आवर में लिबरेट होने के बाद ये फाइव टू फिफ्टीन मिनट तक जो है वो स्विम करेगा वाटर में, उसके बाद ये रेस्ट में आ जाएगा किसी भी सबस्ट्रेटम में। वहाँ पे जो इसके फ्लैजिला है उनको ये छोड़ देगा, ठीक है, विड्रॉ कर देगा अपने फ्लैजिला को और सेल वॉल जो है यहाँ पे सिक्रीट होगी, थिन सेल वॉल, ठीक है। अब जब इसका जर्मिनेशन का टाइम आएगा, जब ये जर्मिनेट करेगा तो इसमें टू ट्यूब्स बनेंगी, ठीक है, एक अपर ट्यूब बनेगी और एक लोअर ट्यूब। जो अपर वाली ट्यूब हमारे पास डेवलप होगी वो होती है हमारे पास Vegetative, और जो नीचे वाली होगी वो हमारे पास कौन सी होगी, हिप्लोट्रॉन।
इस तरह से ये फिर से एक यंग फिलामेंट बन जाएगा और इस तरह से होती है हमारे पास asexual reproduction by zoospore या सिन जूस्पोर्स। सेकंड मेथड जो आता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का है वो है बाय अप्लानोस्पोर्स। अप्लानोस्पोर हमारे पास जो है नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं जो प्रोड्यूस होते हैं टर्शियल स्पीसीज में, ठीक है, और कुछ एक्वेटिक स्पीसीज में अंडर ड्रफ, यानी कि जब वहाँ पे हमारे पास वाटर की कमी हो जाती है, ठीक है, उस टाइम पे हमारे पास जो है अप्लानोस्पोर्स की प्रोडक्शन होती है, क्योंकि जू स्पोर्स को काफ़ी ज़्यादा वाटर चाहिए होता है स्विम करने के लिए, तो जो टर्शियल हैबिटेट में हमारे पास Vaucheria होता है वो अप्लानोस्पोर्स के द्वारा जो है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। अब जो एप्लानोस्पोर है वो हमारे पास कहाँ बनता है, अप्लानोस्पोरेंजियम के अंदर, ठीक है। ये हमारे पास नॉर्मल एक ब्रांच आ जाती है, ठीक है, उसमें हमारे पास सेम उसी तरह से जैसे हमने जूस स्पोर में पढ़ा, स्पेलिंग होगी हमारे पास, ये सेप्टम की फॉर्मेशन हो जाएगी और न्यूक्लियस लिबरेट करेगा। जस्ट यहाँ पे डिफरेंस हमारे पास सिर्फ इतना है कि यहाँ पे फ्लैजिला की फॉर्मेशन नहीं होगी, ठीक है, बाकी ये सेम इसका जर्मिनेशन इसका लिबरेशन सेम होता है जूस स्पोर की तरह। यहाँ पे न्यूक्लियस आ जाएगा लेकिन यहाँ पे फ्लैजिला नहीं बनेगा, और ये जो है हमारे पास यहाँ से इसकी वॉल ब्रेक होगी और ये यहाँ से लिबरेट हो जाएगा और जर्मिनेट करेगा, ठीक है, जर्मिनेटिंग अप्लानोस्पोर सेम उसी तरह से जर्मिनेट करेगा, बस यहाँ पे फ्लैजिला नहीं है। तो ये आ गया हमारे पास एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय अप्लानोस्पोर। अब थर्ड है हमारे पास बाय एकाइनेट्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एकाइनेट्स। अब हमारे पास अंडर एक्वेटिक या कुछ टर्शियल स्पीसीज जो है अंडर एडवांस कंडीशन में डेवलप करती है एक row of short and thick wall gelatin segment, जिसको हम बोलते हैं एकाइनेट्स। ये वाटर में भी हो सकता है, एक्वेटिक स्पीसीज में भी, टर्शियल स्पीसीज में, बोथ में, ठीक है, लेकिन अंडर एस्पेटिक कंडीशन में हमारे पास बनेगा एकाइनेट्स, जिसको सिस्ट भी बोलते हैं, हिप्नोस्पोर भी बोलते हैं। अब जो सेगमेंट है हमारे पास वो रिच होते हैं ऑयल के। कुछ स्पीसीज में जो एकाइनेट है हमारे पास वो प्रोड्यूस होता है ब्रांच में, डिक्टोमस ब्रांच में, यानी कि इस तरह से हमारे पास दो ब्रांचें बन जाएंगी, ठीक है। नीचे तो ये सिंगल है हमारे पास, लेकिन यहाँ पे हमारे पास जो है वो टू ब्रांच की फॉर्मेशन हो रही है, डिक्टोमस ब्रांचेस बन रही है रो में। उस स्टेज को हम बोलते हैं गोंगीसीरा स्टेज, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है गोंगीसीरा स्टेज, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ मैंने गोंगीसीरा स्टेज। हमारे पास क्या होती है, जब हमारे पास Vaucheria का जो हमारे पास एकाइनेट है वो दो ब्रांचेस बनाता है, ठीक है, डिक्टोमस ब्रांचेस बनती है, उस स्टेज को बोलते हैं गोंगीसीरा स्टेज। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये रिजेंबल करता है गोंगीसीरा, जो कि ग्रीन एल्गा है, उसके शेप को, ठीक है, उसकी शेप जो गोंगीसीरा हमारे पास एल्गा है उसकी शेप और गोंगीसीरा स्टेज जो है सेम हो जाती है, ठीक है। तो बहुत बार क्वेश्चन आता है कि गोंगीसीरा स्टेज किस एल्गा में होती है, Vaucheria में होती है। क्या होती है गोंगीसीरा स्टेज हमारे पास, जब हमारे पास एकाइनेट जो है वो प्रोड्यूस करते हैं डाइक्रोमस ब्रांचेज इन रो, इस स्टेज को बोलते हैं। और क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये रिजेंबल करता है ग्रीन एल्गा को, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब जो हमारे पास एकाइनेट है उसमें रिप्रोडक्शन कैसे होगी वो देखते हैं। तो हमारे पास जो ये एकाइनेट है ये यहाँ से जो है लिबरेट करेगा और यहाँ से एक एक एकाइनेट जो है निकलेगा इस रो में से, ठीक है, वो भी किसमें, अंडर अनफेवरेबल कंडीशन में होते हैं हमारे पास ये। और जब इसकी फेवरेबल कंडीशन आएगी उस टाइम पे ये यहाँ से लिबरेट करेगा, ठीक है। लिबरेट करने के बाद इसमें से हमारे पास एकाइनेट में से एम्बॉयड जो है वो सिस्ट निकलेंगे। एकाइनेट है ये यहाँ से रो से निकल के यहाँ पे थिक वॉल है इसकी, इसमें से एकाइनेट निकल रहे हैं एम्बॉयडल सिस्ट, और ये डायरेक्ट जर्मिनेट हो जाएँगे न्यू थैलस की फॉर्म में, और ये हमारे पास जो है Vaucheria का थैलस बन जाएगा। एकाइनेट बाकी जो Asexual reproduction है उससे थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि एक तो इसकी जो है डाइकोटोमस जो हमारे पास ब्रांचेस होती हैं रो में, उसके अलावा जब ये हमारे पास यहाँ रो से निकल के बाहर आता है एकाइनेट, उस टाइम पे जब ये लिबरेट होता है तो पीसेस में लिबरेट होता है, ठीक है, जो एम्बॉयडल मूवमेंट शो करते हैं, जिस वजह से उसको एम्बॉयड सिस्ट बोलते हैं। एम्बॉयडल सिस्ट एकाइनेट जो है छोटे छोटे पीसेस में आएगा और वो पीस जो है जर्मिनेट करेंगे। ऐसा नहीं है कि ये पूरा का पूरा जो एकाइनेट है ये डायरेक्ट जर्मिनेट कर रहा है, एक एकाइनेट भी जो है वो टूटेगा पीसेस में और वहाँ से जो है हमारे पास जर्मिनेट हो जाएगा न्यू प्लांट में, ठीक है। तो ये थी हमारे पास stage in development and germination of akinete. इसी के साथ हमारी Asexual reproduction की ये वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.